आयुर्वेद जय धन्वंतरी,
नमस्ते, जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी, जय सुश्रुत।
जय सुश्रुत सर। सर सबसे पहले मैं आपका इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। इंट्रोडक्शन की सर आपको बिल्कुल बिल्कुल सर।
थोड़ा सा शॉर्ट में,
सर रेनाउंड नाडीवैद्य फ्रॉम गुजरात हैं और सर समता प्रेम के लिए बहुत ही अच्छा कार्य करते रहते हैं। तो सर जैसा कि हम लोगों का आज टॉपिक है तंत्र युक्ति, इसका मतलब हम लोग कई दिनों से प्लान कर रहे थे, तो आज हम लोगों का ये प्रयास सफल हो पाया है। तो सर तंत्र युक्ति,
आवाज बीच में कट हो गई आपकी।
तो सर हम लोग ये कई दिनों से प्लान कर रहे थे तंत्र युक्ति के बारे में, आज हम लोगों का प्रयास सफल हो पाया है।
वो सुश्रुत की मेहरबानी होती है कभी कभी तो अचानक से सब कुछ प्लान आउट हो जाता है, कभी कभी नहीं हो पाता। आज प्लान हो गया और हम सब मिले हैं। सबसे पहले मैं आप सभी में विद्यमान वैद्यत्व को नमन करता हूँ। सुश्रुत को याद करके हम आज का सेशन शुरू करते हैं। सुश्रुत की ही बातें करेंगे, उसी को सेंटर में रख के बाकी जो कुछ हमें समझ में आता है उसी की बातें होंगी, छोटी छोटी बातें। तंत्रयुक्ति का सेशन समझ के सब लोग ऐसे जुड़ चुके हैं और इतने क्यूरियस, इतने एक्साइटेड है। मुझे लगता है शायद मैं उन लोगों की एक्सपेक्टेशन पे खरा ना उतरूं, क्योंकि तंत्रयुक्ति मुझे भी इतनी आती नहीं है। मैं तंत्रयुक्ति को समझाने का प्रयास नहीं करूंगा। तंत्रयुक्ति से जो कुछ भी हम समझ के प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, सिर्फ वही बातें करूंगा। ठीक है, बताइए आप।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर। सबसे पहले हम लोग जानना चाहते हैं सर, तंत्र युक्ति क्या होती है?
तंत्रयुक्ति जैसे हम सिंपल लैंग्वेज में मैं बताऊंगा, मैं कोई संस्कृत का ज्ञाता नहीं हूँ, ना ही संहिता को मैंने अच्छे से पढ़ा हुआ है। सिंपल लैंग्वेज में जो जो मुझे समझ में आता है वो बताऊं तो tantrayukti is a kind of a user manual. आप जो कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स या कुछ भी परचेस करते हो तो उसको कैसे यूज किया जाए उसका यूजर मैनुअल उसके अंदर आता है। तो तंत्रयुक्ति संहिता को, शास्त्र को पढ़ने का एक यूजर मैनुअल जैसा है। अभी हम बात तो कर रहे हैं, हम अभी जैसे बात करने वाले हैं ना, तो इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि हम अधिकरण तंत्रयुक्ति के साथ बात करेंगे। मतलब जो हमारा टाइटल है कि आज हम तंत्रयुक्ति के बारे में बातें करने वाले हैं या फिर तंत्रयुक्ति के बारे में सोचेंगे, उसको थोड़ा एक्सप्लोर करेंगे। तो तंत्रयुक्ति समझाना ही मेरा मकसद नहीं रहेगा। तंत्रयुक्ति कहाँ यूजफुल है और जिनको नहीं आती है, जैसे मेरे जैसे मंद बुद्धि बालक है जिनको तंत्रयुक्ति समझ में नहीं आएगी तो भी कुछ ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि मैंने जैसे एग्जाम्पल आपको दिया कि तंत्रयुक्ति यूजर मैनुअल है। आपने टीवी लाया, आपने मोबाइल लाया, कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने मोबाइल खरीदने के बाद यूजर मैनुअल पूरा पढ़ा है?
सर बहुत ही कम लोग होंगे।
बहुत ही कम नहीं, मेरे हिसाब से तो मेरे जैसे तो कोई नहीं पढ़ता। मतलब यूजर मैनुअल, हाँ, कोई नहीं पढ़ता।
सर मैंने भी।
आप बाकी भी देख लो, ये शायद बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, उनमें से भी किसी ने नहीं पढ़ा होगा। फिर भी हम क्या करते हैं, फिर भी हम मोबाइल का यूज करते हैं और बहुत अच्छे से करते हैं, बराबर है। तो तंत्र युक्ति समझने के बाद आप आयुर्वेद का विचार विमर्श अच्छे से, इम्प्लीमेंटेशन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। पर अगर नहीं भी होता है तो भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं। सबसे पहले ये अधिकरण तंत्र युक्ति है कि जिस अधिकार की हम बात करने वाले हैं, हम सिर्फ उसी को इम्प्लीमेंट करेंगे या फिर उसी के बारे में अच्छी अच्छी बातें करेंगे, ऐसा नहीं करूंगा मैं। मैं अधिकरण तंत्र युक्ति से उसके विरुद्ध में भी बात करूंगा। तो पहले ही आप सोच लीजिए कि मैं यहाँ पे <laughs> अधिक तंत्र युक्ति के बारे में सब कुछ अच्छा नहीं बोलने वाला कि तंत्र युक्ति सबसे ज्यादा जरूरी है ही है, बराबर है। अब तक आपने सारे लेक्चर्स जो सुने होंगे वो ऐसे ही बताते होंगे कि तंत्र युक्ति समझना इसीलिए जरूरी है। मैं भी कहूंगा कि तंत्र युक्ति समझना जरूरी है, पर सुश्रुत की बात करें, बराबर है, तो सुश्रुत का और चरक का सभी का मेन मोटिव क्या है संहिता को लिखने के पीछे, कि हम सबको आयुर्वेद समझ में आए और सबसे पहला हम सब चिकित्सा करने योग्य बने, बराबर है। तो अगर उनको तंत्र युक्ति का इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस होता ना, तो तंत्र युक्ति वो सबसे लास्ट में नहीं लिखते। उन्होंने उत्तर तंत्र 65 चैप्टर में लिखा तंत्र युक्ति भी, बराबर है, क्योंकि उनको भी पता था कि इसके अलावा भी बहुत कुछ चीजें हैं। हमारा माइंड फोकस्ड हमारा जो है ना वो हटना नहीं चाहिए। हमें संस्कृत के पंडित नहीं बनना है, हमें आयुर्वेद के ज्ञाता बनना है, हमें संहिता को पढ़ना है अच्छे से, बराबर है। तो जो भी गूढ़ कुछ चीजें हैं उसको एक्सप्लोर करने के लिए तंत्र युक्ति बहुत अच्छे से काम में आती है। पर आप ये दूसरी चीज भी देखेंगे कि जैसे जैसे आप संहिता को पढ़ते जाते हैं बहुत कुछ, उसके बाद आप तंत्र युक्ति लास्ट में पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि जो भी तंत्र युक्ति बताई गई है 32 और चरक ने 36 बताई है, वो तंत्र युक्ति का यूज आप कहीं ना कहीं पे तो करते ही है।
हम्म।
वो जब आपको समझ में आती है तब आपको पता चलता है कि इसका तो यूज हम करते हैं। जैसे कि मैंने स्विच ऑन की फैन की, तो मुझे उसके लिए ये समझना जरूरी नहीं है कि इलेक्ट्रिसिटी स्विच से पावर ऑन करने के बाद कैसे गई और पंखा कैसे घूमना शुरू हुआ। मुझे तो यही करना है कि पंखा घूमना शुरू होना चाहिए और मुझे हवा आनी चाहिए। तो this is the way to understand tantrayukti, कि तंत्र युक्ति समझनी जरूरी है। अगर आ गया तो बहुत बहुत ही बढ़िया है, उससे बड़ी कोई चीज नहीं है। पर अगर नहीं भी आती है फिर भी आप उसकी हवा तो ले सकते हैं, बराबर है। तो तंत्र युक्ति को ना समझ के भी आप बहुत अच्छी आयुर्वेद प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे मैं करता हूँ। मैं मेरे हिसाब से तो अच्छी प्रैक्टिस करता हूँ।
बिल्कुल सर। सर तंत्र युक्ति का महत्व क्या है, मतलब क्लिनिकल प्रैक्टिस में और ग्रंथ या शास्त्र को जानने में?
तंत्रयुक्ति जैसे कहा कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूजर मैनुअल है, ये टूल है आयुर्वेद को समझने का। अनुक्त परिभाषा रसशास्त्र में जैसे हम पढ़े हैं सेकेंड ईयर में, रसशास्त्र में अनुक्त, लेशोक्त, ऐसी कुछ परिभाषाएं आती थी जो अनएक्सप्लोर्ड है या फिर अनएक्सप्लेन्ड है, कुछ कम बताई है, कुछ के बारे में कुछ बताया नहीं है। ऐसी सब चीजें जो है उसको एक्सप्लोर करने के लिए, उसको समझने के लिए तंत्र युक्तियां ज्यादा जरूरी है। कहीं ना कहीं हम बहुत ही अलग तरीके से उसको समझते भी हैं, पर हमें पता नहीं होता कि ये तंत्र युक्ति है, बराबर है। जो हमें तंत्र युक्ति पढ़ने के बाद या समझने के बाद हमें समझ में आता है। तंत्र युक्ति समझने के बाद बहुत कुछ नए नए थॉट्स आते हैं। तंत्र युक्ति समझने के बाद नए नए ट्रीटमेंट प्रिंसिपल हमें समझ में आते हैं। कुछ अलग तरीके से हमारा way of thinking, way of perspective हमारा चेंज हो जाता है। तो ये तंत्र युक्ति का इंपॉर्टेंस है। सुश्रुत इसके बारे में बहुत अच्छे से एक एग्जाम्पल देते हैं कि जैसे कमल खिला हुआ है, उसके ऊपर प्रकाश डालने से हमें कमल भली भांति दिखने लगेगा। तो वो जो प्रकाश डालना, वो एनलाइटमेंट करना, वो तंत्र युक्ति का काम है। टॉर्च लाइट फोकस करना, वो तंत्र युक्तियां करती है। हमें समझ में आता है सिद्धांत, संहिता बहुत अच्छे से, ये तंत्र युक्तियों का काम है।
और सर तंत्र युक्तियों का अगर हम वर्णन देखें ग्रंथ में तो कहाँ कहाँ पे आ सकता है सर?
तंत्र युक्तियां सुश्रुत ने उत्तर तंत्र, जैसे कि मैंने बताया कि सबसे लास्ट में बताया हुआ है, उत्तर तंत्र 65 चैप्टर, और चरक में भी कहीं बताया है, मुझे अभी याद नहीं है, पर चरक ने 32 स्कैटर्ड फॉर्म में बताई है। भट्टार हरिश्चंद्र जो कि टीकाकार है, उन्होंने 4 एक्स्ट्रा करके चरक सुश्रुत की चरक की 36 और एक्स्ट्रा 4, ऐसे करके टोटल 40 तंत्र युक्तियां बताई है। पर वो सभी की ऑलमोस्ट सिमिलर और रिपीटेड ही आती है।
तो सर जैसे कि 32 और 36 तंत्र युक्तियां बताई गई हैं, तो एक सेशन में मतलब इनको डिस्कस करना तो असंभव है लगभग।
ऑब्वियसली एक तंत्र युक्ति के बारे में हम बात करें तो उसको एग्जाम्पल वाइज समझाने में एक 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 सेशन लग जाएगा, वो हम नहीं समझ पाएंगे उस तरह से।
बिल्कुल। तो सर ऐसे सबसे पहले जैसा हम लोग देखेंगे अर्थापत्ति को, अगर हम लोग आप कोई एग्जाम्पल दे सकें उस तंत्र युक्ति के बारे में एक्सप्लेन कर सकें।
अर्थापत्ति, अर्थापत्ति मतलब कि किसी भी एक एक्सप्लेन्ड शब्द या फिर एक श्लोक का अर्थ निकालना।
और कौन सा अर्थ, जिस तरह से हम बताए तो जिसमें अलग से ही अर्थ निकले, सिंपल निर्देश बता दिया और उसका दूसरा अर्थ हमें खुद से समझना है। जैसे कि रात में दधी नहीं खाना चाहिए, मतलब कि हम दिन में खा सकते हैं। दीवा स्वाप नहीं करना है, मतलब रात में हम सो सकते हैं। ये सिंपल है, ये अर्थापत्ति है। जो बताया गया है उसके अलावा किसी एक चीज को अनुक्त है पर हमें समझना है, बराबर है, तो उसको अर्थापत्ति कहेंगे।
सर एक वाक्य शेष करके भी तंत्र युक्ति आई है, तो सर उसका एग्जाम्पल और उसके एक्सप्लेनेशन।
ओके, वाक्य शेष जो है ना वो मीनिंग ही बताता है कि उसमें जो कुछ बताया गया है उसमें से किसी एक चीज को हटा दिया गया है। तो मतलब कि लास्ट में या फिर बीच में से या फिर कहीं जो हमारे संहिता है वो पद्यात्मक है और गद्यात्मक है, तो किसी ना किसी चीज को सेट करने के लिए उस श्लोक में उतने ही, जैसे कि हम बताते हैं कि संस्कृत व्याकरण बहुत अच्छी चीज है, उसको समझ के ही हम आयुर्वेद को अच्छे से जान सकेंगे। तो संस्कृत व्याकरण में पद्य किसे कहा गया है, गद्य किसे कहा गया है, छंदात्मक है। आयुर्वेद को हमें पढ़ना नहीं, आयुर्वेद को गा के समझना है, हम उसे गा सकते हैं, बराबर है। तो उस चीज को लय में सेट करने के लिए हमेशा से ही ग्रंथकार ने कुछ कुछ चीजें सेट की हुई है, इसीलिए समानार्थी शब्द भी एग्जिस्टेंस में आए, बराबर है। सिमिलर जो शब्द है उसके उस तरीके से सब कुछ समझना है। तो वाक्य शेष के अंदर किसी एक चीज को अगर वहां से हटा दिया जाए और उस चीज को हम लोप बोलते हैं उसे वहां से हटा दिया जाए तो उस चीज को हम वैसे का वैसे समझ सकते हैं। जैसे कि किसी किसी जगह पे मांस रस की जगह पे सिर्फ रस शब्द का प्रयोग हुआ है, पर वहां पे हम उसका अर्थ या फिर उसको वाक्य शेष तंत्र युक्ति से मांस रस समझेंगे। शायद चरक सूत्र 25 अग्र संग्रह जिसमें है वहां पे ब्रूहण में रस श्रेष्ठ है, तो वहां पे हमें मांस रस लेते हैं, बराबर है। तो मांस रस ब्रूहण में श्रेष्ठ है, इस तरह से हमें वाक्य शेष तंत्र युक्ति को समझना है।
सर एक और तंत्र युक्ति जिसका बहुत ज्यादा उपयोग भी होता है और बहुत ज्यादा नाम भी आता है, अधिकरण तंत्र युक्ति।
वो मैंने अभी बता दिया। अभी अधिकरण तंत्र युक्ति मतलब जिस जगह पे ये तंत्र युक्ति सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और ये सबसे पहली है, आपको इसका सवाल सबसे पहले पूछना चाहिए था।
तंत्र युक्ति में अधिकरण तंत्र युक्ति सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसी को हमें सबसे ज्यादा समझना है, क्योंकि सबसे ज्यादा मिस्टेक वहीं पे होती है। अधिकरण तंत्र युक्ति का अर्थ ये है कि ग्रंथकार, संहिताकार ने जहां जहां पे भी जिस जिस किसी के चीज का उल्लेख किया है वो अधिकरण तंत्र युक्ति से हटके कभी कभी भी नहीं करेंगे। मतलब कि उन्होंने बता दिया है कि यहाँ पे ज्वर चिकित्सा है, यहाँ पे राज्य अक्रमण चिकित्सा है, यहाँ पे दीर्घम जीवित अध्याय है, तो वहां पे दीर्घ जीवित की ही बात करेंगे। वहां से किसी एक चीज को आप हटा के उसको कुछ अलग तरीके से इंप्लीमेंट करते हो, उसको कुछ अलग तरीके से सोचते हो, तो वो गलत है। इसी वजह से एक एक जैसे हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। मुझे अभी एग्जांपल याद आ जाए तो मैं बताता हूं कि एक सूत्र को हम अलग तरीके से, मतलब पूरे एक श्लोक के एक पद को अलग से ले लेते हैं और उसी का इंटरप्रिटेशन करते हैं कि ये गलत चीज बताई है ग्रंथकार ने, पर वहां पे जिस चीज का उन्होंने वर्णन करना था वहां पे उन्होंने उसी चीज का वर्णन किया। इसीलिए कहीं कहीं चीज जगह पे स्थान के हिसाब से, मतलब सूत्र स्थान में सूत्रात्मक सूत्र सिद्धांतों की ही बात है, चिकित्सा स्थान में चिकित्सा की बात है, रोग निदान या फिर निदान स्थान में निदानों की ही बात करेंगे, तो वो अधिकरण तंत्र युक्ति है। जिस जगह पे, जिस स्थान में, जिस चैप्टर में जिस किसी चीज की बात करनी है उस चीज की ही बात की जाएगी, वो अधिकरण तंत्र युक्ति है। उसी क्रोनोलॉजी में अगर आप पढ़ना शुरू करें तो निदान स्थान पढ़ने के बाद चिकित्सा स्थान आता है, और चिकित्सा स्थान में जहां जहां पे भी कुछ न कुछ योग पढ़े जाते हैं, बराबर है। तो योग के बारे में आप समझते हो, मतलब फॉर्मुलेशंस जो है उसका उपयोग भी हम अलग तरीके से करते हैं। जैसे कि आप देखें संहिता, सिर्फ ये नहीं, केशोर गुगल, केशोर गुगल का रोगाधिकार क्या है?
वात रक्त।
वात रक्त है, बराबर है। पर सबसे ज्यादा उसे यूज हम कहाँ करते हैं?
त्वच कुष्ठ में भी काफी करते हैं।
कुष्ठ में और त्वक रोग में, बराबर है। तो वहां पे उसका रोगाधिकार वात रक्त है और हम यूज स्किन डिसीज में करते हैं, त्वक विकार में, सभी में, बराबर है। तो इसको कुछ लोग अपोज करते हैं कि ऐसा क्यों है, ये क्यों है ऐसे। तो वात रक्त में अगर देखने जाए हम तो वहां पे कैशोर गुगल जहां पे वर्णित है या उसका इंडिकेशन जहां पे आता है वो आता है उत्तान वात रक्त में। और उत्तान वात रक्त के जो भी जितने भी लक्षण है वो सभी स्किन डिजीज के हैं। उसका उत्तान का जितने भी लक्षण है वो सभी स्किन के ऊपर रिप्रेजेंट होते हैं, क्योंकि वहां पे वायु और रक्त की संप्राप्ति बनती है।
जिसका सबसे पहला उत्थान इसीलिए है कि वो ऊपर का है या फिर पहले का है, बराबर है, या फिर कुछ अलग संप्राप्ति है, बराबर है। तो उसका अधिष्ठान, उसका रिप्रेजेंटेशन जो है वो त्वक विकार में देखा जाता है। तो इसीलिए वहां से हटा के उसको वायु और रक्त की संप्राप्ति समझ के स्किन डिजीज में यूज किया जाता है, जबकि वो स्किन डिजीज में सबसे ज्यादा अच्छा रिजल्ट भी देता है, क्योंकि वो वहां पे उत्तान वात रक्त जैसी संप्राप्ति बनी होती है। तो ये है अधिकरण तंत्र युक्ति का उपयोग, जिसको हम अलग तरीके से यहाँ पे यूज करते हैं। तो वहां पे देखना है वात रक्त मतलब हमने दिमाग में ठसा रखा है, क्योंकि हम मॉडर्न के वाले बच्चे हैं, मॉडर्न के चश्मे पहन के ही हम बात करते हैं। तो मतलब वात रक्त मतलब हमें पहले ही फर्स्ट ईयर में समझा दिया गया है कि वात रक्त मतलब गाउट, जो कि जॉइंट डिसऑर्डर है, बराबर है। तो जॉइंट डिसऑर्डर में बताया हुआ कैशोर गूगल हम स्किन डिजीज में क्यों यूज कर रहे हैं, बराबर है। इसीलिए कंफ्यूजन हम खुद क्रिएट करते हैं, बराबर है। एक और एग्जांपल अगर दूं तो ऐसे ही योग वाले बहुत कुछ चीजें बताई है कि तिमिर में कुछ कुछ चीजें ऐसी बताई हुई है। तिमिर में जहां पे इंप्रूवमेंट की बात की गई है वहां पे हमारा एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा हो जाता है। वहां पे जो त्रिफला, महात्रिफला घृत तिमिर में बताया, हम तिमिर को समझते ही नहीं है। हम तिमिर को कैसे समझते हैं? चश्मा उतारना है, बस चश्मा है मतलब तिमिर है। तो ये अधिकरण की बात नहीं है और इसका मॉडर्नाइजेशन भी नहीं है। तिमिर मतलब हमें देखने में तिमिरांध, अंधता होना, ब्लड विजन होना, वो जहां कहीं पे भी है वो तिमिर है, वो अधिकरण है उसका। वहां पे जो कुछ बताया गया है वो तिमिर में काम करेगा, ना कि आपके चश्मे के नंबर हटाने में। और सब्जेक्ट से मतलब अधिकरण से हटके मैं ये चीज बताऊं, क्योंकि मैं शालक्य का आदमी हूं। अभी मतलब एक चीज मुझे बतानी है, थोड़ा सब्जेक्ट्स के हटके बात करेंगे। मॉडर्न में जो पैरामीटर्स है उसके हिसाब से अगर हम अपने आयुर्वेद को जज करने जाएंगे ना, तो आयुर्वेद उससे कहीं ज्यादा खरा उतर सकता है। मैं ये भी बताता हूं आपको। पर हम उस जगह पे गलत उतरते हैं एज अ आयुर्वेदिक स्टूडेंट या आयुर्वेदिक वैद्य, बराबर है। मॉडर्न के पर्सपेक्टिव से वो आयुर्वेद कहीं पे भी वो शाश्वत है, उसको हमारे मानने ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो कि जैसे लोग अभी बोल रहे हैं ना, अभी आयुर्वेद का जमाना आ रहा है, कोविड आ रहा है, लोग आयुर्वेद की तरफ आशा की नजर से देख रहे हैं, हम अच्छा कुछ कर सकते हैं, अभी आयुर्वेद का जमाना आएगा, आयुर्वेद टॉप पे आएगा, हम आयुर्वेद को ऊपर लाने के लिए प्रयास, ऊपर लाने की जरूरत ही नहीं है भाई, आयुर्वेद पहले से ही ऊपर है, वो शाश्वत है। हमें आयुर्वेद ऊपर ला रहा है। अभी हमने कहीं ना कहीं कुछ गलत किया है जिसकी वजह से हम नीचे उतरे हैं।
हम रिजल्ट नहीं दे पा रहे, that doesn't mean कि आयुर्वेद रिजल्ट नहीं दे पा रहा है। हम पहले से ही ऐसे ही पले बड़े हैं कि हमने घर में अगर फ्लावर वास तोड़ दिया तो मतलब हमारे छोटे भाई ने तोड़ा, छोटी बहन ने तोड़ा। इसी तरह से हम बड़े हुए हैं, इसीलिए हमें हमारी गलतियों को दूसरे के ऊपर थोपने का पहले से ही हमारी अपब्रिंगिंग ही ऐसी है। तो इस वजह से हम रिजल्ट नहीं दे पा रहे ना, उसका दोषारोपण हम आयुर्वेद के ऊपर करते हैं कि आयुर्वेद का रिजल्ट नहीं है। भाई तुम रिजल्ट नहीं दे पा रहे हो, ये बात अच्छे से अपने दिमाग में रखो। आयुर्वेद तो रिजल्ट देता ही देता है, बराबर है। तिमिर में भी यही होता है। तिमिर में हमारी एक्सपेक्टेशन कुछ अलग होती है, हमें कुछ करना नहीं है, सिर्फ तर्पण करना है, और वो भी त्रिफला घृत या जीवंती आदि घृत। इस दो के अलावा कोई भी इंसान जिसने शालक्य नहीं पढ़ा है वो कोई तीसरा घृत यूज ही नहीं करता है। कुष्ठ आया, पंचतिक्त घृत दे दो तुरंत, साम निराम ऐसा कुछ देखना वो हमें आता ही नहीं है। हम सिर्फ हर्बोपैथी करते हैं, हम सिर्फ रटी रटाई हुई प्रैक्टिस करते हैं, हमें हेतु के बारे में सोचना ही नहीं है। ये भी एक चीज है, ये एक कोटेशन है कि सबसे पहली चिकित्सा जो की जाए वो हेतु विपरीत करनी है, व्याधि विपरीत नहीं, हेतु विपरीत सबसे पहली चिकित्सा पद्धति है। तो हमें ये देखना है पेशेंट शिरशूल का है, पेशेंट ज्वर का है, पेशेंट वात रक्त का है, पेशेंट उदरशूल का है, पेशेंट तिमिर का आया, प्रतिश्याय का आया, प्रतिश्याय क्यों हुआ, वो हेतु सर्च करना। वो क्षयज है, वो वात प्रकोपज है, वात प्रकोप हुआ है तो वो आवरण जन्य है, मार्गावरोध जन्य है, या फिर क्षयज है, वायु बढ़ने का कारण क्या है, बराबर है, त्रिदोषज है, कुछ अलग है, कृमिज शिरोरोग है। ये हम ढूंढते नहीं है और इतने में ही खत्म नहीं होता है। संप्राप्ति बनती क्यों है ये ढूंढना सबसे ज्यादा जरूरी है। हेतु अगर समझ में आया ना तो एक ही औषध से पूरा संप्राप्ति विघटन आप कर सकते हो। हेतु हम ढूंढते नहीं है, हम क्या करते हैं, प्रतिश्याय, त्रिभुवन कीर्ति, श्वास कुठार, व्योषादि वटी, गुड़ुच्यादि क्वाथ, भारंग्यादि क्वाथ दे दो, सितोपलादि चूर्ण दे दो। पर सितोपलादि राजयक्ष्मा में है, और राजयक्ष्मा में भी कहां पे, जहां पे हमें ब्रूहण करना है, बराबर है। एक तो ब्रूहण अभिसंदज व्याधि है प्रतिश्याय, बराबर है, क्लेद बढ़ा हुआ है शरीर में जो कि निकल रहा है, तो ऐसे प्रतिश्याय में आप सितोपलादि दोगे क्या, जो कि और अग्निमांद्य करेगा, वो धातुओं का दीपन पाचन करता है, बराबर है। तो इस तरह से फिर हम क्या बोलते हैं, सितोपलादि अच्छी कंपनी का नहीं है इसीलिए रिजल्ट नहीं मिला, इसीलिए प्रतिश्याय ठीक नहीं हुआ, या फिर सितोपलादि प्रतिश्याय में काम नहीं करता है, तालीसादि देके देखो। तो ये सब चीजें हमारी खुद की मिस्टेक है, क्योंकि हम संहिता को अच्छे से पढ़ते नहीं है, और जो चीज जहां पे दी हुई है वो वहां पे क्यों है ये समझे ना, वो अधिकरण तंत्र युक्ति। एक और एग्जांपल देता हूं, मुझे अभी याद आया। लघु वसंत मालती, उसका रोगाधिकार क्या है?
लघु मालूम वसंत पित्तज विकार में
वो जीर्ण ज्वर में है।
जी नहीं
जीर्ण ज्वर में लघु वसंत मालती दिया हुआ है। उसके नाम से ही हमें पता चलता है वसंत मालती, वसंत जो हमारे शरीर में वसंत लाए वो वसंत मालती है, बराबर। मालती पुष्प जैसे खिला हुआ है, वैसे ही हमारा शरीर फिर से खिला हुआ है। That indicates कि वो क्षय में यूज करना है, जहां पे धातु क्षय हुआ है उस धातुओं को ब्रूहण करने के लिए लघु वसंत मालती दिया हुआ है, बराबर है। जीर्ण ज्वर में है, आयुर्वेद ब्लिस ने कमेंट किया है कि वो ज्वर में नहीं है, वो जीर्ण ज्वर में है। जीर्ण ज्वर के सब लक्षण बताए। धातुगत ज्वर में जितना जीर्ण ज्वर में धातु क्षय की अवस्था आ जाती है, जैसे कि प्रतिशय में बताया ना, अरे राजक्ष में बताया कि सितोपलादि क्षय की अवस्था में है, उसी तरह से जीर्ण ज्वर में धातु क्षय, सभी धातुओं का क्षय हो चुका है और धातुगत अवस्था में जाके ज्वर जीर्ण हो चुका है, सभी धातुओं का पचन कर चुका है। उस लघु वसंत मालती के अगर आप कुछ कंटेंट देखें तो उसमें कोई भी ऐसा द्रव्य नहीं है जो कि ताप को, संताप को ठीक करेगा। तो acute condition of fever, temperature बढ़ा हुआ है, वो अगर आप देह इंद्रिय मन संताप आप देखो तो संताप में लघु वसंत मालती नहीं दिया जाएगा। जहां पे धातु क्षय हुआ है ज्वर की वजह से या फिर ज्वर जैसी कुछ संप्राप्ति है, उस जगह पे लघु वसंत मालती काम करेगा। तो ये है अधिकरण तंत्र युक्ति। जिस चीज की बात कर रहे हैं ग्रंथकार, उसको उस चैप्टर में कहां पे किसके बाद दिया हुआ है वो सोचना पड़ेगा। हम क्या करते हैं, हम लिस्ट बना देते हैं, ज्वर में इतने सारे योग है और इसको हम ज्वर में यूज करेंगे, बराबर है। जैसे कि हम रेफरेंस के बात करते हैं तो रेफरेंस के हिसाब से तो बहुत कुछ चीजें बहुत ही गलत आती है, बराबर है। तो ये है अधिकरण तंत्र युक्ति। और अधिकरण में मतलब जिसका अधिकार है उसी की बात की जाएगी, जिस चीज की बात चल रही है उसी की बात हम करेंगे और उसको उसके आगे क्या कहा हुआ है वो आपको हमेशा ही ध्यान में रखना है। ये है अधिकरण तंत्र युक्ति। जिसके बाद वो आता है वो है अधिकरण तंत्र युक्ति, बराबर है।
सर। जैसे हमारे जहाँ पे गुरुजी भी हम लोग कहते थे, अगर कोई भी आपको श्रेय नहीं लेना, अगर कोई भी पेशेंट ठीक हुआ है तो वो आयुर्वेद की वजह से हुआ है, अगर कोई भी ठीक नहीं हुआ है तो वो हमारी गलती है, हमारी वजह से ये
बहुत ही बढ़िया, ये बहुत ही सच बात है, एक्यूरेट बात।
ठीक नहीं
इसीलिए गुरु हमेशा ऊपर रहते हैं, गुरु हमेशा हमें पथ प्रदर्शन करते हैं।
जी सर।
ये बहुत अच्छी बात बताई है गुरु ने, और ये डेफिनेटली ये सच है, क्योंकि हमने आयुर्वेद ठीक से नहीं पढ़ा है इसीलिए रिजल्ट नहीं मिला, हमारी कोई गलती हो रही है।
और सर एक विपर्यय विपर्यय।
विपर्यय नाम की है तंत्र युक्ति।
यस
विपर्यय को जैसे मैंने अर्थापत्ति बताया ना, उसी से अलग हटके समझना है। जैसे कि हम दिनचर्या ऋतुचर्या की बात करें तो दिनचर्या ऋतुचर्या क्या है, आपको दिन में, पूरे दिन में क्या रेजिमेंट फॉलो करना है ये बताया हुआ है, बराबर। ऋतु में क्या क्या खाना है क्या नहीं खाना है वो बताया गया है, बराबर है। तो उसके विपरीत नहीं करना है, ये विपर्यय है, बराबर है। तो जैसे कि उरुस्तंभ में Panchkarma नहीं करना है, बराबर है। तो उरुस्तंभ के अलावा बाकी के जो व्याधि है उसमें Panchkarma कर सकते हैं, या फिर उरुस्तंभ जैसी संप्राप्ति बनी हुई है उन सभी में हम Panchkarma कर सकते हैं। विरोध जहां पे है उल्टा करके उसे पढ़ना, मतलब मैं सिंपल ये उरुस्तंभ वाला ज्यादा समझ में नहीं आएगा। दिनचर्या की ही बात करें तो ये चीज हमें करनी चाहिए। ऋतु में ऐसे ऐसे रसों का सेवन करना है, शीत ऋतु में शीत रसात्मक या फिर शीत वायु का सेवन नहीं करना है, बराबर है। मतलब उष्ण का सेवन करना है। हर जगह पे उसके विरोधी गुण के विरोधी। वायु की बात करें तो वायु के वात कला के लिए मैं बताया है कि वायु के इतने गुण है, और उसके बाद बताया हुआ है, मुझे श्लोक याद नहीं है, सॉरी, मैं प्रैक्टिशनर हूं, मैं श्लोक नहीं याद करता हूं जल्दी। वायु के जो जितने गुण बताए हैं ना, उसके बाद दूसरा लाइन क्या है कि उसके विरोधी जितने गुण है ना उससे वायु का शमन होता है, बराबर है। तो मतलब क्या है कि उसके ऊपर जो कुछ दिया हुआ है ना, रुक्ष शीत चल, ये गुण है ना, वो गुण वायु का प्रकोप करेंगे। ये विपर्यय है, उल्टा समझना, जो कि कहा गया नहीं है उससे सीधा विरोधी समझना, वो विपर्यय है। अभी अर्थापत्ति और विपर्यय ये दोनों सेम लगते हैं, बराबर है, उसमें भी मैंने यही बताया था। तो अर्थापत्ति और विपर्यय में दोनों में डिफरेंस क्या है कि विपर्यय में हमेशा हमें विरोधी ही पकड़ना है उसमें, विपर्यय में, और अर्थापत्ति में जो नहीं कहा है वो सब समझना है। विपर्यय में हमेशा उल्टा ही कहा जाएगा, मतलब दिन में सोना नहीं है, मतलब कि रात में सो सकते हैं, ये विपर्यय भी है इसका अर्थ। और अर्थापत्ति जो है ना, उसमें कहे गए कुछ अर्थों को चुनिंदा अलग अलग से आपको समझना है, वो अर्थापत्ति तंत्र युक्ति है।
सर, अर्थापत्ति और विपर्यय में ही बहुत कंफ्यूजन हो जाता है कभी कभी।
सबसे ज्यादा यही होता है। पर ये ना शीलनम सतत क्रिया, मुझे भी अभी कभी भी कंफ्यूजन होता है, और मैं तो तंत्रयुक्ति ज्यादा पढ़ता नहीं, ये तो आपने अप्रोच किया कि तंत्रयुक्ति के बारे में सर लेक्चर ले तो अच्छा है, बाकी मैं तंत्रयुक्ति को नहीं पढ़ता हूँ, नहीं समझता हूँ, मुझे इतना अच्छा नहीं आता है, बराबर है। तो सीधा उसी तरह से समझना चाहिए और कंटिन्यूअस हम पढ़ते रहेंगे ना तो बहुत अच्छे से उसे समझ पाएंगे तो सभी तंत्र युक्ति को।
और सर एक प्रदेश करके तंत्र युक्ति होती है, उसका एग्जाम्पल और उसका एक्सप्लेनेशन।
प्रदेश और अतिदेश दोनों एक साथ आती है, शायद क्रोनोलॉजी में एक साथ है। प्रदेश का यूज सबसे ज्यादा जो कोई करते हैं ना वैद्य, वो युक्तिज्ञ वैद्य होते हैं, जो कि खुद की फॉर्मुलेशन अलग से बनाते हैं, खुद अलग अलग ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल करते हैं। जैसे कि हम हमारे जो आयुर्वेद फील्ड है ना, उसमें कहा जाता है कि ये वैद्य सिद्धांत के मुताबिक काम नहीं करते हैं, वो सभी प्रदेश तंत्र युक्ति से काम करते हैं। सभी को पता नहीं रहता, मुझे पता नहीं है, वो बहुत सारे विद्वान वैद्य होते हैं, वो बहुत अच्छी प्रैक्टिस करते हैं, उनका विरोध नहीं कर रहा, पर उन्हें शायद पता भी नहीं होता है और वो प्रदेश तंत्र युक्ति का उपयोग करते हैं। जैसे कि मैं मेरा खुद का एग्जाम्पल दूं तो मुझे सदगुरु ने बताया था कि जो भी हम अग्निकर्म करते हैं उसमें विश्वाची में ये जो रिंग फिंगर है, इसके इस पॉइंट के ऊपर आपने अग्निकर्म किया, इस पॉइंट के ऊपर, तो विश्वाची ब्रेकियल न्यूराल्जिया या फिर अपर आर्म से रिलेटेड थ्रू, मतलब सर्वाइकल से लेके अपर आर्म तक जितने भी कुछ है व्याधि वायु के, उन सभी में आप अगर अग्निकर्म करना चाहो तो सिर्फ ये एक पॉइंट सफिशिएंट है। ये सर ने बताया था मुझे, और मैंने सबसे पहला उसी चीज का, ये विश्वाची का ही अग्निकर्म मेरे सदगुरु के ऊपर ही किया था, रात को 12 साढ़े 12 बजे। तो तब उन्होंने सिखाया ये, और उसके बाद सोचने के बाद, कुछ ना कुछ समझने के बाद, थोड़े दिनों बाद कुछ महसूस हुआ और मैंने उसका इम्प्लीमेंटेशन गृध्रसी में किया, क्योंकि विश्वाची और गृध्रसी सिमिलर संप्राप्ति बनाती है, वो दोनों सेम सेम व्याधि है। तो हाथ में यहाँ पे करने के बाद उसका क्लियर एक रेफरेंस है, विश्वाची का ये करने का क्लियर रेफरेंस है, पर गृध्रसी का नहीं है। तो प्रदेश तंत्र युक्ति से आप उसको सिमिलर समझ के पैर की उसी रिंग फिंगर में जो कि अनामिका के बाजू में आती है, उसमें अगर अग्निकर्म करते हैं ना तो गृध्रसी में बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। तो ये है प्रदेश तंत्र युक्ति का यूटिलिटी, और ये प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन किया। अब बात यह है कि विश्वाची के इतने ज्यादा पेशेंट नहीं आते, पर गृध्रसी के सबसे ज्यादा पेशेंट आते हैं, और सभी में मैं गृध्रसी में इसी जगह पे अग्निकर्म करता हूं और उसके सबसे ज्यादा ट्रेमेंडस रिजल्ट आते हैं। सदगुरु भी इस बात से बहुत ज्यादा खुश है अभी कि इसका इंप्लीमेंटेशन, विश्वाची के पेशेंट हमारे पास इतने ज्यादा नहीं आते, पर गृध्रसी के आते हैं और वो बहुत ज्यादा खुश।
बराबर है। तो ये है प्रदेश तंत्र युक्ति कि जिस किसी एक चीज को कहीं पे वर्णन किया हुआ है उसको दूसरी जगह पे इंप्लीमेंट करना। सुश्रुत ने कहीं पे भी एनाटॉमी का वर्णन नहीं किया है, किसी जगह पे किसी भी ऑर्गन की एनाटॉमी या फिर रचना जो बताए वो नहीं बताई, सिर्फ नेत्र की रचना बताई है डिटेल में। शरीर में भी किसी ऑर्गन की एनाटॉमी नहीं बताई है जिसे हम मॉडर्न में पढ़ते हैं, बराबर है। क्यों नहीं बताई? क्योंकि इसको हमें प्रदेश तंत्र युक्ति से अलग से समझना है। नेत्र की संप्राप्ति, अरे नेत्र की रचना बताई, उसी ऑर्गन की रचना को हमें हर एक जगह पे समझना है, हर एक ऑर्गन की, हर एक अंग की रचना समझ के चलना है और उसी के हिसाब से उसकी चिकित्सा करनी है। ये है प्रदेश तंत्र युक्ति। बहुत सारे लोगों के इस बात से विरोध भी होगा, पर मैं इसी तरह से काम करता हूं और रिजल्ट भी अच्छे मिलते हैं। आलोचक पित्त का दो प्रकार बताया है, चक्षु वैशेषिक और बुद्धि वैशेषिक, बराबर है। ये दोनों आलोचक पित्त जो है वो नेत्र में रहते हैं, तो जिस जिस जगह पे पित्त है उसके भी ऐसे दो प्रकार रहते हैं और वो वैसे काम करते हैं। ये समझना हमारी प्रदेश तंत्र युक्ति है, ठीक है। तो एक चीज जहां पे कही गई है वैसी ही सिमिलर दूसरी चीज जो, सॉरी एक कॉल आ गया था, जो हम अपनी एक युक्ति से समझेंगे तो उसे हम प्रदेश तंत्र युक्ति के तौर पे देखेंगे, ठीक है। दूसरी एक है अतिदेश तंत्र युक्ति। तो अतिदेश तंत्र युक्ति क्या है? भूत और भविष्य दोनों के हिसाब को, दोनों को कनेक्ट करना, ये अतिदेश तंत्र युक्ति है, बराबर है। तो मतलब ये दवाई ने इस व्याधि में काम किया था तो वो ऐसी और व्याधियों में काम करेगा, ये सोचना, ये युक्ति लगाना, ये अतिदेश तंत्र युक्ति है। जैसे कि अभी आपने पिछली बार में स्टोरी देखी होगी या फिर मेरे वॉल पे क्रोन्स डिजीज में विद्धकर्म के वीडियो और फोटोग्राफ्स वगैरह है। क्रोन्स डिजीज में या फिर क्रोन्स के बारे में आयुर्वेद संहिता में वर्णन नहीं है, या फिर वहां पे विद्धकर्म करने का वर्णन संहिताओं में नहीं बताया है, बराबर है। वो युक्ति इसी वजह से लगाई क्योंकि वहां पे शोथ की संप्राप्ति है क्रोन्स में, और जैसे कि पैरों में या फिर अलग जगह पे वायु की जहां पे संप्राप्ति बनती है उस सभी जगहों पे मैं विद्ध कर्म करता हूं।
जिस जिस जगह पे वायु की संप्राप्ति है उस जगह, सभी जगह पे सभी व्याधि में विद्ध कर्म होता है। मेरे क्लियर कट रेफरेंस मुझे पता नहीं रहते हैं, मैं ये बात एक्सेप्ट करता हूँ कि मैं रेफरेंस के हिसाब से काम नहीं करता हूँ, पर रिजल्ट सबसे ज्यादा अच्छा मिलता है और मेरे दर्दी नारायण, मेरे पेशेंट जो है वो हैप्पी है तो मैं भी खुश हूँ, सदगुरु भी खुश है, बस इतना। मुझे किसी को कोई चीज साबित करने में या फिर रिसर्च करने में ज्यादा कुछ इंटरेस्ट नहीं रहता है, तो रेफरेंस के हिसाब से नहीं काम करता हूँ। इसीलिए मैं बताता हूँ कि ये क्रोन्स का कोई क्लियर कट रेफरेंस नहीं है, पर क्रोन्स की जो संप्राप्ति थी उसमें मुझे पेन मैनेजमेंट करना था और शोथ का शमन करना था। तो संप्राप्ति जो भी बनी हुई है वो शोथ की है, जिसमें कि वायु कारणभूत है, वायु की वजह से सब कुछ हुआ है। तो उस वायु को रिलीज करने के लिए और पेन को मैनेज करने के लिए मैंने उसमें विद्ध कर्म किया था, अलग अलग पॉइंट जो भी मुझे ठीक लगे उस जगह पे, बराबर है। और उसके अलावा वायु के सभी व्याधियों में करता हूं तो अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो ये है अतिदेश तंत्र युक्ति कि वायु के सभी उदरगत व्याधियों में रिजल्ट मिलता था तो इसमें भी मिलना चाहिए, और मिला, पेन सबसाइड हुआ। उसके साथ बहुत सारी अलग औषधियां वगैरह भी दी हुई थी। तो उसी तरह से इसको हम अतिदेश तंत्र युक्ति बोलेंगे। तो ये चीज अगर मुझे पता भी नहीं होती फिर भी मैंने मेरी तरह से इंप्लीमेंट की हुई है, बराबर है। अभी टाइम कितना बचा है हमारे पास?
सर 6:41 हुए अभी है सर।
ओके, तो ये चीज अगर मुझे पता नहीं होती फिर भी मैंने अपनी युक्ति से, सदगुरु के आशीर्वाद से, संहिता से, सुश्रुत की कृपा से इस सबको मैंने युक्ति से यूज किया अपनी प्रैक्टिस में। तो तंत्र युक्ति ना जानना भी हमें वहां से हटाता नहीं है, हम तंत्र युक्ति का यूज कहीं ना कहीं पे करते हैं, और ये तंत्र युक्ति की सही पूजा है, सही प्रेम है, हम इससे हट नहीं सकते, हम उसी के हिसाब से जाएंगे। जब हम एक सिद्धांत को पकड़ के कहीं ना कहीं प्रैक्टिस करते हैं, हम आयुर्वेद से अलग नहीं हो सकते। आप जो भी करते हो वो आयुर्वेद में ही करते हो। तो आयुर्वेद में अगर काम करेंगे तो तंत्र युक्ति के मुताबिक काम होगा। जैसे कि मैंने बताया कि यूजर मैनुअल है, आपको पता भी नहीं होगा फिर भी आप पावर ऑन बटन करते हो तो टीवी ऑन होना ही है। ऐसा नहीं है कि यूजर मैनुअल नहीं पढ़ा तो आप पावर ऑन नहीं करोगे और आपको पता नहीं होगा, आपको पता है कि उससे टीवी ऑन होना ही है, बराबर है। तो ये तंत्र युक्ति आप कहीं ना कहीं उसे यूज करते हो, और ये ब्यूटी है हमारे आयुर्वेद की, बराबर है। एक एग्जाम्पल देके मैं तंत्र युक्ति की बात को यहीं पे समाप्त करना चाहूंगा, क्योंकि हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है, और दूसरे सेशन हम तंत्र युक्ति के बारे में ज्यादा अलग अलग जगह पे, मतलब इसी प्लेटफॉर्म पे कभी और रखेंगे। तंत्र युक्ति जो है ना, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ, मैं अगर किसी ऑडिटोरियम में बोल रहा हूँ तो वहां पे एक जैसे डीजे रहता है या फिर साउंड सिस्टम वाला रहता है, वो जैसे एक एक बटन ऊपर नीचे करता है ना, या फिर लाइटिंग वाला रहता है, वो अलग अलग ड्रामा में अलग अलग लाइटिंग करता है।
तंत्र युक्ति ऐसी चीज है, आपको पता रहता है ये यहाँ पे इमोशनल सीन है तो लाइट को डीम कर दिया जाए, यहाँ पे रोमांटिक मोमेंट आने वाला है तो सॉफ्ट म्यूजिक लगाया जाए और एक रेड लाइट दी जाए। जैसे कि आपने बताया कि मैं प्रेम की बातें करने में ज्यादा माहिर हूं, तो मैं इसी का एग्जांपल देता हूं कि रोमांटिक एटमोस्फियर में बैकग्राउंड में बारिश हो रही है, वहां पे लाइट सेटअप रेड हो गया, पूरी लाइट एकदम शांत हो गया, एक सॉफ्ट सा म्यूजिक प्ले हो रहा है। तो ये सब चीजें फोकस में लाना और आवाज धीमी हो जाना, ये सब चीजें करके आप रोमांटिक चीजों को ज्यादा हाईलाइट कर रहे हो। तो तंत्र युक्ति ऐसी, ये सब जो साइड में करने वाली चीजें है ना, जिसका हमें पता नहीं रहता, कोई और कर देता है। सदगुरु भी ऐसे ही करते हैं, हमें कुछ ना कुछ समझा देते हैं, हमें तंत्र युक्ति के बारे में पता नहीं रहता और हमें आयुर्वेद समझ में आ जाता है। तो इन सब चीजों को वेल मिक्स्ड करने की वजह से आपको संहिता लाल, लीली, सफेद, पीली, हरी ऐसी दिखने लगती है। जो भी चीज हाईलाइट होनी है, मतलब एक श्लोक आपको पकड़ना है, वहां से एक शब्द को पकड़ना है, एक शब्द को समझना है, वो तंत्र युक्ति के हिसाब से हाईलाइट हो जाता है और हमें समझ में आ जाता है और वो वहां पे हम इंप्लीमेंट कर देते हैं। तो तंत्र युक्ति का यही काम है। साउंड, जहां पे हाई पिच का साउंड चाहिए, इको चाहिए, वहां पे इको आ जाता है, वो तंत्र युक्ति है। वो लाना जिसका साउंड सिस्टम का काम है, वो अच्छे से हमने अगर सेट कर लिया बटन, तो हमें बारी बारी से उसे हटाने की या फिर सेट करने की जरूरत नहीं होती। इक्विलाइजर जो म्यूजिक सिस्टम में आता है वैसी चीज। तो सही तंत्र युक्ति जो है वो इक्विलाइजर का काम करता है, बराबर है। उसे जानने से डेफिनेटली आप अच्छे से आयुर्वेद प्रैक्टिस कर पाएंगे। अगर नहीं भी समझते हो तो भी कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। पर मेरा हर बार सभी स्टूडेंट्स को, सभी वैद्यों को ये अनुरोध रहता है कि आयुर्वेद को अच्छे से समझने के लिए आयुर्वेद को प्यार करना, प्रेम करना सबसे ज्यादा जरूरी है। प्यार करने के कोई नियम नहीं होते हैं। अगर आप प्यार करते हो तो तंत्रयुक्ति समझ में ना भी आए तो भी चलता है। मेरा काम चल रहा है, मुझे अभी मैं ये सुश्रुत की मेहरबानी ही समझूंगा कि ऐसी छोटी छोटी और बेकार सी बातें करने के लिए भी 70 लोग, 70 लोग अभी जुड़े हुए हैं,
नहीं सर, ऐसा नहीं। सर बहुत ही सरल भाषा में।
बराबर है। तो ये तंत्र युक्ति जो है ना, वो भी ऐसी ही चीज है कि हमें समझ में ना भी आए तो भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं।
और आप सर, जैसा कि आपके मैंने एक सेशन में सुना था कि हम लोगों को मन में नहीं रखना है, अब संहिताओं को हृदय में रखना है।
हृदय में रखना है, सच्ची बात है। सुश्रुत खुद, चरक खुद बताते हैं, तेषु द्वादश सहस्त्रेषु। ये तो सब मैंने जितनी बार बोला है ना, सबको अभी याद हो गया है, मेमोराइज हो गया है, हृदि तिष्ठति संहिता। बहुत सारे लोग कुछ ना कुछ स्टोरी रखते हैं, मुझे मेंशन करते हैं, मुझे बहुत ही मजा आता है। सबको मैं देख नहीं पाता हूँ, उसके लिए सॉरी, सबको मैं मेंशन नहीं कर पाता हूँ। आपका प्यार बहुत ज्यादा मिलता है, सबके मैसेज के रिप्लाई भी कभी कभी नहीं दे पाता हूँ। मैं ट्राई करता हूँ कि सबको सबके मैसेज के रिप्लाई भी दूँ और पूरा मेरा प्रयत्न रहता है, पर प्यार करते हैं वो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सबको ये चीज भी याद है कि हृदि तिष्ठति संहिता, तो संहिता को हृदय में रखना है, और हृदय में जब जो कुछ भी चीज आती है ना, उसको हमें समझना नहीं पड़ता है, वो अपने आप समझ में आ जाता है कि ये हमें कितना प्यार करते हैं। और आप जितना प्यार करते हो ना, मैं ये लिख के दे सकता हूँ स्टैंप पे, आप साइन ले लो, सुश्रुत उससे कहीं ज्यादा, ढेरों गुना ज्यादा प्यार आपको रिवॉर्ड में देंगे। और मेरे जैसे पागल अभी बहुत सारे लोग हो चुके हैं जो जितने ज्यादा यहाँ पे हार्ट दिख रहे हैं ना कमेंट सेक्शन में, ये सब मेरे जैसे, इस शहर में मुझ जैसे दीवाने हजारों हैं।
वाह सर।
ये सब दीवाने हैं सुश्रुत के।
जी।
यही जरूरी है, बस बस इतना ही जरूरी है।
सर मैं आपसे एक निवेदन करूंगा कि एक और मतलब सेशन रखें तो जिसमें थोड़ी हम लोगों की जो बची हुई तंत्र युक्तियां हैं उनको भी डिस्कस कर लेंगे,
डेफिनेटली श्योर,
क्योंकि आपने जो सरल भाषा में और जितने एग्जाम्पल दे के बताए वो मतलब बहुत ही हम लोगों के बिल्कुल समझ में आ गए, हृदय स्थित हो गए मतलब।
बहुत ज्यादा। ये इडियट बॉक्स में रखने की बात नहीं है, ये दिल में रखने की ही बात है।
बिल्कुल सर।
दिल से जुड़े हुए हैं इसीलिए सब कुछ समझ में आता है। सुश्रुत का वारिस, thank you. ठीक है, मिलते हैं जल्दी से।
Thank you sir. जय जय जय।
जय श्रीनु, जय सुश्रुत।